हेलो बच्चो कैसे हो बहुत बढ़िया एरे गुड ओके तो हम चैप्टर दो कर चुके हैं सबसे पहले हमने किया matter in our surroundings फिर हमने किया is matter around us pure पहले में हमने जाना matter क्या होता है फिर हमने जाना कि क्या matter pure होता है कि नहीं होता अब हम जो चैप्टर पढ़ने वाले है उसमें ये जानेंगे कि matter किन particles से मिलके बना होता है और उन particles को हम क्या नाम देते हैं तो चैप्टर का नाम हमारे पास है atoms and molecules य क्या होते हैं इनके बारे में जाने से पहले हमें खोड़ा history में जाना पड़ेगा background चेक करना पड़ेगा तो background में किन-किन लोगों ने क्या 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 वो देखते हैं तो अपर स्क्रीन पर देखिए तो जो खास ध्यान दिया गया वो दिया गया ancient Indian philosophers and Greek philosophers में तो इन तो उन्होंने खास ध्यान दिया matter के उपर सबसे पहले around 500 BC महारिशी करनन उन्होंने ये कहा कि अगर हम matter जिनों उन्होंने matter को पडार्थ घावा आपे तो अगर हम पडार्थ को divide करते हैं उसको छोटे छोटे टुकडों में तोड़ते जाते हैं तोड़ते जाते हैं तो हम एक पॉइंट तक पहुचेंगे जहां पे हम उसे और तोड़ नहीं सकते हैं तो उस smallest particle को महारिशी गनद ने परमणू का नाम दिया ठीक है उसी समय लगभग इंडियन philosopher पकुधा नप्यायामा ने ये कहा कि ये जो परमणू है इन्ही को तरह तरह से जोड़ कर हम अलग-अलग तरह की states of matter उदा सकते हैं ये कहते हैं इस कौन परमणू इस एक्जिस्ट इन combined states to form various form of matter जैसे की solid, liquid, gas and plasma तो यही परमणू अलग-अलग तरह सजुड़ कर अलग-अलग matter की states को जनम देते हैं फिर लगभग उसी समय उसी एरा में ग्रीक philosopher Democritus and Yukipas ने हमें ये कहा जो महारशी कनद ने कहा as it is कि अगर हम matter को smallest particle में तोड़ते जाते हैं तो हमें एक ultimate लेक बिल्कुल small particle मिलेगा और उस small particle को इन दोनों के नाम दिया दिया atom तो जो महारशी कनद ने इसको परमणों कहा उसी को इन दोनों ने atom का नाम दे दिया है आपे तो ये था कुछ history के बारे में अब आगे जानते हैं उससे पहले आप ये note कर लेंगे ओके बच्चे तो अभी हमने ये सिखा कि अगर हम matter को तोड़ते जाते हैं तो ultimately हमें एक small particle मिलता है उस particle को महारशी कनद ने परमाणों का नाम दिया और Democrats ने नाम दिया atoms का लेकिन कुछ लोग interested थे कि वो जो small particles है वो combine करके जब मैं particle बनाते तो कौन से lows को follow करते हैं कौन से लोग उन पर applicable होते हैं तो उस पे जाता काम किस ने किया उस पे जाता काम किया Anthony L. Lavoisier इन्होंने foundation दी किसकी foundation दी इन्होंने foundation दी chemical science की मतलब जो हमके विश्ट्री आज पढ़ रहे है उनका जादा श्रेप इन्हीं को जाता है तो इन्होंने foundation रखी chemical sciences की यह उन्हें कौन कौन से दो लोज दी है वो बहुत ही important क्रूशिल लो है कौन कौन से है इन्होंने पहला लो दिया लोगो conservation ऑफ मास दूसरा कि इन्होंने लो दिया लो ला ओफ कॉंस्टेंट को हम definite भी किया देते हैं मतलब fix होता हूं proportion तो ये दो खास नियम है जिन्हें नियमों के अनुसार elements जुड़के compound बनाते हैं ठीक है अब ज़रा जानते हैं एके करके इन नियमों के बारे में इन लास के बारे में ठीक है तब से बहले पता करते हैं law of contribution of mass के बारे में तो ये लोग क्या कहता है बहुत simple है ये नियम ये कहता है matter can neither be created nor be destroyed मैं जैसे नियार में चोक है इस चोक को आप बिलकुल खत्म नहीं कर सकते हैं मतलब ये चोक को अगर आप तोड़ेंगे तो powder बन जाएगा powder को और पीसेंगे तो और fine particles बन जाएगे लेकिन ऐसा आप कभी नहीं कर सकते कि ये चोक हवा में ही vanish हो जाए उसी तरह आप किसी भी चीज़ को बना नहीं सकते मतलब मेरे पास कुछ भी नहीं है और कुछ भी न कुछ भी नहीं कर सकते अगर हमारे पास कुछ भी नहीं है अगर हमारे पास nothing है तो nothing से something नहीं कर सकते ये पहले नियम का सार उसका essence इसको defy किसरे करने के भी फिनिश किया है इसकी that matter can neither be created nor be destroyed हाँ हम इसकी सरफ form को change कर सकते हैं जैसे कि मेरे पास चोक है तो चोक को मैं ब्रेक करता हूँ different size के particle में different size में इसको break up सकता हूँ मैं इसे crush कर सकता हूँ ताकि मेरे पास powder बन सके मतलब मैं इसकी form को change कर रहा हूँ लेकिन मैं इसको completely खतम नहीं कर सकता समझ के बात यह वाली न मेरी ठीक है ओके यह हमारा नियम है यानि कि जुतना मास चोक का था जुतना भार जुतना वेक चोक का था उतना ही वेक इसका भी होना चाहिए कि मास constant रहेगा हर state में हर form में तो अगर वे पास कोई reactant है और reactant से मैं कुछ product बनाता हूँ तो जो मास reactant का है उतना ही मास product का भी होगा compulsory है यह है यह है मारा law of mass conservation या law of conservation of mass ठीक है example को और लेते है example क्या है कि अगर आपके पास पानी है चार गराम उसको आप freeze कर देते हो तो जो बर्फ मिलेगी जो आइस मिलेगी वो भी चार गराम की ही हो समझें बाते वाली तो दोनों का जो मास है दोनों का जो weight है वो same होगा that is your law of conservation of mass से not कर लेंगे तो चलिए बचले कुछ examples की बात करते हैं उन examples के जरीए हम यह प्रूफ करते हैं कि हमारा जो ला है वो ठीक है कार्बन मतलब element है इसका symbol c होता है कार्बन को oxygen के साथ reaction करवाई गई और मुझे मिलता है carbon dioxide c होता है कार्बन का मास होता है वो 12 होता है oxygen का मास होता है 32 तो इस तरफ जो मास है वो 44 होगा अगर मैं यहाँ पर भी मास calculate करता हूं कि तरह आएगा carbon का 12 oxygen का 32 तो यहाँ पर भी 44 आ रहा है इस side को मैं reactant कहता हूं left side को क्या कहते है reactant और right side को हम product कहते हैं तो ध्यान दे पा रहे होगे reactant का इतना मास है उतना ही मास product का भी है तो यह equation यह reaction law of conservation of mass को follow करती है similarly कि अगर आपके पास 4 gram ice है और उस ice को अगर आप melt करते हैं तो आपके पास 4 gram ही water बनेगा और उसी 4 gram water को अगर आप vaporize कर देते हैं तो आपको 4 gram steam ही मिलेगी mass change नहीं होगा तो यह activity आप घर पर भी कर सकते हैं पाने लीजिए उसका mass check केजिए उसको जमाद दीजिए फ्रिज में दुबारा mass check केजिए आप पाएंगे दोनों का mass same है ठीक है ओके यह दो कुछ common examples थे जिलिके जरी हम प्रूफ कर सकते हैं कि हमारे पास यह law satisfied होता है minimum second low की तरफ बढ़ते हैं second low हमारे पास है law of constant slash definite proportion constant क्या होता है जिसकी quantity change ना हो उसे कहते है constant कि माल लीजिए कि आपके पास चार कंचे है और आप उन कंचो को एक container में बंद करके लोग कर देते हैं और एक साल बाद चेक करते हैं तो उसमें अगर चार कंचे ही है तो कंचो की quantity change नहीं हुई है तो उसे हम कहेंगे constant है उसी तरह हमारे पास definite definite का मतलब होता है fix fix कर दिया हमने कि मैंने कहा कि मैं definitely चार बज़े class लूँगा तो मैं 4 बज़े ही class लूँगा कि definite है यह fix हो गया है तो इस low में हम किस चीज को constant करेंगे और किस चीज को definite करेंगे हमें वो check करना है यहाँ पर हम जिस चीज को fix करने वाले है वो चीज है mass तो हम elements के mass को fix करेंगे compound के अंतर जैसे मेरे पास element A है element B है element A element B डोन जुड़के AB compound बनाते है तो इस compound को मैं किसी भी source से प्राप्ट करूँ चाहिए compound कुझे experimentally मिलता हूँ चाहिए compound कुझे naturally मिलता हूँ it doesn't matter चाहिए compound experimentally मिले चाहिए compound naturally मिले जो mass A का है और जो mass B का है वो जो ratio रहेगा वो ratio हमेशा fix रहेगा it doesn't matter कि हमें वो कहां से मिल रहे है जैसे एक्जामपल लेता हूँ एक्जामपल लेना बहुत ज़रूरी है carbon plus oxygen मुझे मिलता है carbon dioxide तो carbon dioxide पाने के कितने source है breathe out करो CO2 बाहर निकलेगी paper को burn कर दो CO2 बनेगी और क्या है respiration है CO2 बनेगी ठीक है तो बहुत सारे हमारे पास ऐसे source है जिसके जरीए हम CO2 gas को प्राप्त कर सकते हैं उसे attain कर सकते हैं तो जो CO2 gas मुझे मिल रही है उस CO2 gas में carbon भी है oxygen भी है तो carbon और oxygen का mass six रहेगा it doesn't matter कि CO2 मुझे कहा से मुट रही है तो अब उस six mass को calculate कैसे किया जाए हमें वो देखना है तो CO2 carbon का mass होता है 12 ठीक है carbon का mass होता है oxygen का mass होता है 16 क्योंकि मेरे बस दो oxygen है तो 2 oxygen के लिए mass हो जाएगा 32 तो 12 ratio 32 इससे simple करेंगे तो simple करेंगे cut करेंगे तो मुझे मिलेगा 3 ratio 1 तो 3 parts by mass carbon के combine होते है 8 part by mass of oxygen से तो इस चीज़ को मैं श्राटिके लिखता हूं that 3 parts by mass of carbon combine with 8 parts by mass of oxygen यह मतलब है statement का अब 3 parts by mass का मतलब क्या है कि अगर मैं इसको और simplify करता हूं तो 3 gram carbon 8 gram oxygen से combine करके CO2 बनाएगा मतलब वो 3 और 8 वही रहेगा हम सिर्फ units को change कर सकते हैं कि पहले मैंने 3 gram का 3 kg कर दिया तो 8 gram का मैंने 8 kg कर दिया अब अगर मैं 8 gram का 8 mg कर देता हूं तो 3 gram का मुझे 3 mg करना पड़ेगा कि units हमारी मैंच होनी चाहिए और वो नंबर हमारा fix रहेगा वो नंबर हमारा definite रहेगा constant रहेगा समझे बात यह वाले लेट मी टेक लेट मी राइट एक और लिखने से भैकर समय में आता है ज्यांदे में आप एक ना कि 3 gram carbon combine करेगा 8 gram oxygen से ताकि मुझे मिल सके CO2 ज्यांदे पार्यों 3 3 8 8 तो यह हमने fix करते है definite कर दिया हम सिरफ unit को change कर रहे हैं similarly, 3 miligram carbon combine करेगा 8 miligram oxygen से ताकि मुझे CO2 मिल सके यह 3 और 8 फिर से आप गया तो यह ratio by mass हमने fix कर दिया समझे के सब बात है वाले तो अब इस को हम definition wise निके दिखा लेंगे okay बच्चे अपने screen पर सब देखिए मैंने definition लिख दी है वो क्या है when two or more elements two elements लेते हैं a plus b when two or more elements combine to form a compound combine to form a compound the ratio of mass of each element इसका mass x इसका mass y तो ratio बनके x ratio y तो ratio of mass of each element will be fixed will be fixed hall number तो x और y हमारे पास क्या रहेंगे hall number हैंगे और यह number fix रहेगा no matter what the source or units are कि unit or source क्या होंगे उससे matter महीं करता जैसे कि x gram a combine करेगा y gram b के साथ unit gram a combine करेगा y gram b के साथ मैंने unit change कर दी पर जो ratio था वो x ratio y ही रहा तो units matter नहीं करती है source भी better नहीं करता चाहे a मुझे मिले lab से चाहे a मुझे मिले nature से उससे फरक नहीं पड़ता a b में जो mass का ratio है वो fix रहेगा समझे बास अभी वाली नट कर लेंके इसको okay बच्चे I think सभी को जो हमने अभी तक पढ़ा समझ में चिसे आया होगा अगर कोई भी doubt आपको है तो आप please comment section में पूछें बहाँ पर doubt clear किया जाएगा सभी का immediately ठीक है okay तो आज हम इतना ही करेंगे lows हमने पढ़ लिए है अब lows के बाद हम जानेंगे कुछ एक और दो lows के बारे में then हम discuss करेंगे atoms और molecules क्या होते हैं यह जो मैंने carbon का mass लिखा 12 आपको का लिखा 12 यह कैसे आता है यह भी हम जानेंगे लेकिन next videos में कब तर जुड़ना कड़ेगा आपको साथ में जुड़े रहेंगे सिखते रहेंगे मजा रहेंगा तब तक के लिए stay healthy, be safe and bye to all